उद्रप्रदेश के जन्पद मेरत में बढ़ते क्राइम को देखते हुए पुलिस ने अपनी कमर कसली है वेदव्यास कालोनी के पास चेकिंग के दुरान पुलिस और बदमाशों के बीच मुठबेड हो गई पुलिस और बदमाशों के बीच हुई मुठबेड में एक बदमाश रोहित और टिंकू पुलिस की गोली का शिकार हो गया जिसके बाद घाल बदमाश को गिरुफतार कर लिया गया और इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कर दिया गया वहीं ये भी बताया जा रहा है कि एक बदमाश अंधेरे का फायदा उठा कर फरार हो गया फरार बदमाश के लिए पुलिस कॉम्बिंग कर रही है रात जो है एक रोहित टिक्कु नाम का एक मरीज था जिसको जो है पुलिस वाले लेके आये थाना टीपी ने गर से जो की शिप्परम कर रहने वाला है उसके पैर में जो है उसको गोली लगी हुई थी जिसको इलाज के लिए भर्ती कर लिया गया है पूरी जानकरी तो पुलिस ही बताएगी विवेशना के लिए हमने तो उसको जो है टीटमेंट के लिए और रिलाज के लिए एडमिट कर लिया है अपने बार्ण में और रिलाज चल रहा है उसका